फाइनली दोस्तों, बिहार लोक सेवा आयोग के द्वारा बिहार अध्यापक भर्ती परीक्षा 2023 को लेकर सिलेबस और पाठ्यक्रम आधिकारिक वेबसाइट पर जारी कर दिया गया है। साथ ही इस परीक्षा में निगेटिव मार्किंग का भी प्रावधान किया गया है। इसके अलावे इस परीक्षा में सीडीपी से कोई भी प्रश्न नहीं पूछा जाएगा, जिसके विरोध में सभी अभ्यर्थी आज डाक बंगला चौराहा पर हजारों संख्या में पहुंचकर सरकार के खिलाफ और विभाग के खिलाफ प्रदर्शन शुरू कर दिए हैं। और साथ ही साथ ट्विटर कैंपेन के माध्यम से सिलेबस में बदलाव और नो निगेटिव मार्किंग को लेकर हैशटैग का कैंपेन जो है शुरू कर दिए हैं। सभी अभ्यर्थी इसमें सम्मिलित हो सकते हैं, साथ ही जो है अपना योगदान दे सकते हैं। ट्विटर कैंपेन के माध्यम से अपना योगदान देने के लिए आपको अपना ट्विटर अकाउंट को ओपन करना है और प्लस के आइकॉन पर आपको क्लिक करना है। यहाँ पर आपको अपना संदेश लिखना है। संदेश आप इस तरीके से लिख सकते हैं और हैशटैग का प्रयोग जो है आपको BPSC hashtag BPSC underscore tree underscore no negative इस तरीके से आपको जो हैशटैग का प्रयोग करना है। और जो है आप जिन जिन को टैग करना चाहते हैं एट the rate लगाकर आप उसका आईडी यहाँ पर डालेंगे तो वो टैग हो जाएगा। और इस तरीके से आपको जो है ट्विटर पर कुछ मैसेज लिखना है। इस तरीके से मैसेज लिखने के बाद यहाँ पर आपको ट्वीट का ऑप्शन मिल रहा है, यहाँ पर आपको ट्वीट करना है। आपका जो है यहाँ पर एक ट्वीट जो है देखेंगे सक्सेसफुली आपका इस तरीके से हो जाएगा। इसके अलावा जैसे ही आप हमारे Kosi Study आईडी पर आते हैं तो यहाँ पर आपको जो है एक लाइक का बटन मिलेगा और यहाँ पर आपको रिट्वीट का एक ऑप्शन मिलेगा, यहाँ पर आपको रिट्वीट कर देना है। इस तरीके से आपको पाँच से दस बार जो है यहाँ पर प्रत्येक मिनट में करना है और दूसरे दूसरे आईडी से भी आपको यहाँ पर रिट्वीट करना है, ठीक है। और आप सभी सपोर्ट कीजिए, क्योंकि यह सिलेबस जो जारी किया गया है यह बिल्कुल कतई जो है कह सकते हैं उचित नहीं है, क्योंकि यहाँ पर दो साल सभी स्टूडेंट बीएड किए हैं या फिर डीएलएड कोर्स किए हैं तो उसमें जो है शिक्षण शास्त्र को ही प्राथमिकता दी गई है। अगर हम डॉक्टर का पढ़ाई करके हम इंजीनियरिंग का परीक्षा देने जाएंगे तो ये सब पॉसिबल है नहीं, ऐसा ही कुछ यहाँ पर देखने को मिल रहा है। यहाँ पर नौकरी देने के नाम पर जो है यहाँ पर स्टूडेंट के साथ धोखाधड़ी हो रही है और यहाँ पर धन उगाही ही की गई है। यहाँ पर स्टूडेंट के हित की बात नहीं की गई है, क्योंकि सरकार जानती है कि इस परीक्षा को हम इस तरीके से लेंगे तो दस हज़ार मैक्सिमम स्टूडेंट भी पास नहीं कर पाएंगे और हम नौकरी का ढिंढोरा पीटेंगे कि तीन लाख अभ्यर्थियों को हमने नौकरी का मौका दिया, लेकिन हमको योग्य अभ्यर्थी ही नहीं मिला। तो आप सभी इस बात को समझ सकते हैं और ज़्यादा से ज़्यादा सपोर्ट कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा जो है अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए इस वीडियो को और ज़्यादा से ज़्यादा रिट्वीट भी कीजिए। धन्यवाद आप सभी का।